Hello parents, welcome back to my channel baby and mom lifestyle. Friends, हम सब बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते हैं। सबसे पहले तो इसलिए एक्साइटमेंट होता है कि हमारा बच्चा कब होगा। नाइन मंथ की जर्नी के बाद जब हमारा बच्चा बॉर्न होता है तब हम लोग बहुत ज़्यादा खुश भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद बच्चों की छोटी-छोटी सी हरकतें बच्चे करते हैं जिससे हम लोग बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, हमारा मन मतलब बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, ठीक है। इसके बाद में क्या होता है, जब हम लोग बच्चे से थोड़ा बात करना स्टार्ट करते हैं और बच्चे अपनी लैंग्वेज में हाँ हूँ इस तरीके की आवाज़ें निकालना स्टार्ट करते हैं तो हमें ये लगता है कि हमारा बच्चा अब कब बोलना स्टार्ट करेगा। हाँ जी फ्रेंड्स, तो आप लोग सही समझे, इस वीडियो में मैं आपसे यही डिस्कस करने वाली हूँ कि बच्चा कब बोलना स्टार्ट करता है या फिर बच्चे को बोलना सिखाने के कौन से तरीके होते हैं जो आपको अपनाने चाहिए और आपका बच्चा कब बोलना स्टार्ट करेगा। क्योंकि स्टार्टिंग में क्या होता है ना, जब हमारा बच्चा हमसे कुछ हाँ हूँ करके बोलने लगता है ना, तो हमारी एक्सपेक्टेशन उससे कई ज़्यादा बढ़ जाती हैं। हमें सबसे पहले स्पेशली माँ को यही लगता है कि मेरा बच्चा कब मुझे मम्मा, मम्मी या माँ कह के पुकारेगा। तो फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है और बिना स्किप किए आप लोग पूरा देखेंगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आएगा कि आपका बच्चा कब बोलना स्टार्ट करेगा, कब वो सीखेगा और किस एज में बच्चे नॉर्मल बोलना स्टार्ट कर देते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों का ये होता है कि मेरा बच्चा कब से बोलना स्टार्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत जल्दी बोलना स्टार्ट कर देते हैं। आफ्टर सिक्स मंथ के बाद में वो माँ, मामा, बाबा, पापा इस तरीके के वर्ड बोलना स्टार्ट कर देते हैं। बट कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो नाइन मंथ के बाद ये सारी चीज़ें बोलना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली ज़रूरत नहीं है। कुछ बच्चे जल्दी बोलना स्टार्ट करते हैं और कुछ बच्चे उनके कंपेरिजन में देर से बोलना स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बहुत ज़्यादा पूछते हैं, कई लोगों के बच्चे काफ़ी बड़े हो गए हैं, एक साल के हो गए हैं, दो साल के ऊपर के हो गए हैं और फिर भी उन्होंने बोलना स्टार्ट नहीं किया है। तो उनका ये क्वेश्चन रहता है, मैम मेरा बच्चा बोलना स्टार्ट नहीं कर पाया है तो मैं उसके लिए क्या करूँ। तो उन लोगों को बहुत ज़्यादा टेंशन होती है क्योंकि उनका बच्चा बहुत जल्दी बोलना स्टार्ट नहीं करता है। फ्रेंड्स, ये इन सब में कहीं ना कहीं मिस्टेक जो होती है वो हम पेरेंट्स की ही होती है, हमारा बच्चा जल्दी बोलना स्टार्ट नहीं कर पाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं दोनों लोगों के लिए एक बहुत अच्छी टिप्स लेके आई हूँ। काफ़ी सारी टिप्स हैं, आप अगर ये टिप्स अपनाएंगी ना तो आपका बच्चा बहुत जल्दी बोलना स्टार्ट कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फर्स्ट टिप है जो हम पेरेंट्स होते हैं बच्चों के साथ में बोलना स्टार्ट नहीं करते हैं। हमें ये लगता है कि हमारा बच्चा अभी बहुत छोटा है, हम उससे बात करेंगे तो वो समझेगा नहीं। हालांकि ये बात सच है कि हमारा बच्चा समझता नहीं है हम उससे जो भी बात करेंगे, बट हमें बात करनी छोड़नी नहीं चाहिए, हमें अपने बच्चे से बात ज़रूर करनी चाहिए। तो आप अगर अपने बच्चे से बात करेंगे ना तो सबसे पहली चीज़ आपकी और आपके बच्चे के बीच में बॉन्डिंग अच्छी होगी, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ क्या होगा, आप जब उससे बात करेंगे ना तो जब बच्चा सिक्स मंथ का हो जाता है उसके बाद बच्चा क्या करता है, आपको देखता है कि माँ कैसे बोल रही है या पापा कैसे बोल रहे हैं, उसी की चीज़ों में वो बोलना स्टार्ट करता है, जैसे आप बोलते हैं उसी तरीके से। तो सबसे पहली चीज़ आप बच्चे से बात ज़रूर करिए, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ ये है कि आप जब भी बच्चे से बात करें उससे तुतला के बात मत करें, क्योंकि अगर आपका आप ऐसे बात करेंगे ना, तुतला कर बात करेंगे तो बच्चा भी स्टार्टिंग से ही वही वर्ड सुनेगा, वही वर्ड अपने मेमोरी में स्टोर करेगा और वही वर्ड आपसे बोलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है, आप जब भी अपने बच्चे को कुछ सिखाएं या फिर उसके सामने अकेले में बच्चे से बात कर रही हैं तो उसके सामने वर्ड को रिपीट करें। जैसे कि पापा सिखाना है तो पा पा, मामा सिखाना है तो माँ माँ, या मम्मा सिखाना है तो मम माँ या फिर माँ। इस तरीके से वर्ड आप बच्चे के सामने रिपीट करिए और बहुत ही स्लो प्रोसेसिंग में, या ये नहीं कि आपको सिखाना है पापा, आप बोल रहे हैं बेटा पापा बोलिए पापा, तो ऐसे बच्चे नहीं सीखते हैं। बहुत स्लो मोशन में सिखाइए, पा पा ऐसे आप सिखाएंगे और बार-बार रिपीट करेंगे ना तो बच्चे बहुत जल्दी अपनी टंग को ट्विस्ट करना सीखेंगे। और जब बच्चे टंग को ट्विस्ट करेंगे ना उसी टाइम पर आप समझ जाइएगा कि हाँ अब मेरे बच्चे या बच्चा बोलना स्टार्ट करने वाला है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, जब भी आप अपने बच्चे को सुलाने जाएं, बच्चे के स्लीपिंग टाइम पर आप बच्चे को लोरी या फिर कोई कहानी इस तरीके की चीज़ें ज़रूर सुनाएं। आप बच्चे को ऐसा ना करें कि बहुत लॉन्ग स्टोरी सुना रहे हैं, नहीं, आप छोटी-छोटी सी स्टोरी अपने आप से क्रिएट कर लीजिए। डेली के जो आप काम करती हैं या फिर जो आपके बच्चे को पसंद हो, जिस तरीके से बच्चा हंसे, बच्चे को सुन के अच्छा लगे, बस वो स्टोरी आप क्रिएट करके बच्चे के सामने सुनाइए। फ्रेंड्स, अब आप लोग सोचेंगे कि मैं आपको बच्चे को लोरी या फिर कोई स्टोरी सुनाने के लिए क्यों कह रही हूँ।
होता ये फ्रेंड्स, नाइट में जब पूरा एनवायरनमेंट शांत होता है, इस टाइम पे बच्चे का जो माइंड होता है वो भी शांत होता है। इसी वजह से बच्चे आपकी बात को ध्यान से सुनते हैं और वर्ड को बहुत जल्दी पकड़ने की कोशिश करते हैं कि हाँ आपने क्या बोला है। इसलिए नाइट में अपने बच्चों से बात ज़रूर करें, उन्हें स्टोरी सुनाएं, लोरी सुनाएं या फिर जो आपका मन करे आपका बच्चा सुना चाहे वो आप बच्चे को सुनाएं। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों के साथ में बच्चे बहुत जल्दी बोलना स्टार्ट करते हैं। बच्चे जो होते हैं वो अपने सेम एज के बच्चों के साथ में बोलना बहुत जल्दी स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों के साथ में जो आप बाहर लेके जाइए, उनको सेम एज के बच्चों के साथ में खेलने दीजिए, वो आपस में बात करेंगे, एक दूसरे की बातों को समझेंगे, रिपीट करेंगे और वो जल्दी से बोलना स्टार्ट भी कर देंगे। नेक्स्ट पॉइंट है, आप जब भी घर में रहें अपने बच्चे को अपने साथ में रखें और अप, अपने आसपास की चीज़ों से इंट्रोड्यूस कराते रहें। बच्चा ये कर्टन है, वो टीवी है, इस तरीके से आप बच्चे को बता सकते हैं कि घर में कौन-कौन सी चीज़ें हैं। बच्चा भी देखेगा, समझेगा और फिर बोलना भी स्टार्ट करेगा। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, आप अपने बच्चे को खेल-खेल में बोलना स्टार्ट करा सकते हैं। खेलने से क्या होगा, बच्चे का माइंड जो होता है वो खेल में लगा रहता है और जो वर्ड आप बच्चे को के सामने बोलते हैं ना वो सुनता है तो वो भी वही वर्ड बोलना स्टार्ट करता है। तो आप उसके सामने कोई पोयम है वो सुना सकते हैं, गाने गुनगुना सकते हैं। अगर आप एक ही गाना बार-बार गुनगुनाएंगे तो बच्चा भी वो सीखेगा और सुनेगा धीरे-धीरे और फिर आपके वर्ड जो होंगे वो कैच करेगा और फिर वो भी बोलना स्टार्ट करेगा। तो फ्रेंड, ये था मेरा छोटा सा वीडियो कि आपके बच्चे बोलना कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। अगर अभी तक नहीं बोल पा रहे हैं तो आप एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि काफ़ी बड़े बच्चे हो जाते हैं तो हो सकता है बच्चों को कोई और प्रॉब्लम भी हो। अगर बच्चे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चा आपका डॉक्टर बोलता है बच्चा आपका बिल्कुल ठीक है, तो फिर आप बच्चे से बात करना स्टार्ट करिए, आपका बच्चा ज़रूर बोलने लगेगा। तो फ्रेंड्स, इस पूरे वीडियो में मैंने आपको यही समझाने की कोशिश की है कि आप जितना हो सके अपने बच्चे से बात करिए। आप जितना अपने बच्चे से बात करेंगे वो आपकी बातों को समझेगा धीरे-धीरे और तभी आपका बच्चा आपसे कनेक्ट होगा, आपसे बॉन्डिंग अच्छी होगी और तभी वो बोलना भी स्टार्ट करेगा। तो फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर थोड़ा बहुत भी हेल्पफुल रहा हो ना तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड।